नमस्कार, स्वागत है आपका ABPLIVE में। इस वक्त मौजूद है हम अलीगढ़ के विधानसभा इगलास में। कांवरियों का समूह लगातार सड़कों पर नजर आ रहा है। सभी कांवरिये अपनी अपनी श्रद्धा के अनुसार कांवड़ ला रहे हैं। लेकिन अगर बात अलीगढ़ के विधानसभा इगलास की कही जाए तो सबसे पहले मैं वो तस्वीर दिखाना चाहूँगा जिसमें कुछ छात्राएं हैं जो लगातार कांवड़ लेकर आई हुई हैं, रामघाट से कांवड़ लाई हुई हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे। ये वो कांवरियों के समूह में है जिनके द्वारा 51 किलो के वजन से ज़्यादा की कांवड़ यहाँ लाई गई है। 120 किलोमीटर का सफ़र इनके द्वारा तय किया गया है। शिव की भक्ति में चूर तमाम जो छात्राएं हैं उनसे बातचीत करेंगे। क्या नाम है आपका,
मेरा नाम छाया ठेनुआ है।
क्या कहेंगे, कांवड़ कहाँ से लाई हैं,
हम kanwar रामघाट से लाए हैं और अपना हमारा यहाँ गांव पड़ता है इगलास के पास बड़ा कला, तो वहाँ लेके जाएंगे।
तो क्या मनौती मांगी है आपने, किस तरीके क्या सोच कर लाई हुई है? क्योंकि अब हर कोई किसी न किसी के पीछे एक मोटिव होता है, तो आपका क्या मोटिव है?
हमारा कोई मोटिव नहीं है, बस भगवान जी से यही प्रार्थना है सब ठीक रहे। श्रद्धा ही अपनी।
अच्छा, कहाँ से लाई, किस तरह की परेशानी रही कांवड़ लाने में,
परेशानी कुछ नहीं रही, हम सब साथ में थे, एक दूसरे की हेल्प करी और अपना लेके चले आए।
कितने लोग थे,
हम यही हैं जितने यहाँ पे खड़े हैं, 9 लोग हैं, 8-9 लोग हैं बस।
कितने किलो वजन होगा इसमें?
इसमें 51 किलो वजन है।
51।
क्या तो कहाँ से कहाँ तक, कहाँ से गए थे और कहाँ से लाए हो?
एक हम ये रामघाट से लेकर आए थे और हमारा गांव हमने आपको बताया बड़ा कला, यहाँ इगलास के पास पड़ता है।
टोटल कितने किलोमीटर हुआ?
टोटल 120 के समथिंग है।
क्या कहेंगे कांवड़ लाने की अगर बात कीजिए, तमाम जो सड़कों पे हैं वो कांवरिया नजर आ रहे हैं, तो किस तरीके का जश्न रहा? रास्ते में लंबा सफर होता है, 120 किलोमीटर पैदल ही लाना है, फिर वजन भी आपके ऊपर है, तो किस तरीके की श्रद्धा रही?
सब तरह की श्रद्धा रही। और हाँ, मेरा नाम आदित्य सिंह।
नाम क्या हुआ आपका,
और रास्ते में बहुत सी परेशानियां भी आई, मतलब सड़कों के साइड में सोना भी पड़ा और बहुत सारी मतलब रुकने की भी बहुत दिक्कतें आई, कहाँ पे रुके कहाँ पे ना रुके, ऐसे इस तरह से।
कितने दिन में आ गए आप?
हम शुक्रवार की शाम को गए थे और आज है रविवार है और अभी गांव नहीं पहुंचे, अभी गिलास रुके हुए हैं, आराम कर रहे हैं।
रविवार,
सुबह तक गांव पहुंच जाएंगे। और यहाँ से गांव हमारा 16 किलोमीटर का सफ़र है।
16 किलोमीटर
हाँ, 16 किलोमीटर का सफ़र करके हम सुबह तक गांव पहुंच जाएंगे 6 बजे तक।
सुबह।
हाँ।
तो कहाँ पर चढ़ाएंगे कांवड़ की? जलाभिषेक किया जाता है शिवालय में, तो कहाँ पर चढ़ाएंगे?
मंदिर पर, गांव में मंदिर है भोले बाबा का, वहाँ चढ़ाएंगे।
वहाँ चढ़ाएंगे। क्या कहेंगे, क्योंकि रास्ते की अगर बात कही जाए तो रास्ते में तमाम परेशानियां आया करती हैं, तो किस तरह की परेशानी वगैरह है, कैसे सहयोग किया आप लोगों ने?
हमने आपसे ये मैं क्या
जी, उत्साह को लेकर क्या कहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
और
जी।
बढ़िया है सब, बढ़िया तरह से लेकर आए हैं, कोई ऐसी कोई परेशानी नहीं है। अब अपना गांव जाएंगे हम सुबह, यही कहना चाहते हैं। बढ़िया।
देखिए, भोले की भक्ति में चूर तमाम ये श्रद्धालु हैं, जिनके बीच में छात्राएं भी हैं। 51 किलो इसमें गंगा जल है। मैं तस्वीरों में दिखाना चाहूंगा, ये वो भोले के भक्त हैं जो लगातार भोले की भक्ति में चूर होकर गंगा जल जो है वहां से लाए हैं। उसके बाद गांव में मौजूद शिव मंदिर पर जलाभिषेक किया जाएगा। कांवड़ की अगर बात कही जाए तो सोमवार के दिन यानी कि आने वाले कल को शिवालय में जलाभिषेक किया जाएगा। हालांकि श्रावण मास में जलाभिषेक किया जाता है, जिसकी तैयारियां प्रशासन के द्वारा की जा रही हैं। 4 सोमवार को लगातार शिवालय में काफी भीड़ रहती है। भोले के भक्तों के द्वारा लगातार कांवरें लाई जा रही हैं। रामघाट गंगा जी के समीप से ये गंगाजल कांवरों के रूप में लाया जाता है, जिसके बाद अलग अलग शिवालय में ये गंगाजल जो है शिव जी के लिए जलाभिषेक किया जाता है। शिव जी की अगर बात कही जाए तो श्रद्धालु में उनके प्रति गजब का जोश देखने को मिल रहा है। सभी भक्त पूरे तरीके से एक तरीके से कहा जा सकता है शिव की भक्ति में चूर नजर आ रहे हैं। शिव भक्तों का जो समूह है वो लगातार शिवालय की ओर सुबह से लगता हुआ नजर आएगा। अपनी अपनी बारी का इंतजार करने के लिए सभी कांवरिया जो है रास्ते में ठहरते हैं, जिससे सुबह के समय में कांवड़ों का जो समूह है वो शिवालय तक पहुंच सके। देर रात के बाद से ही शिवालय पर भीड़ लग जाती है और फिर 12 बजे के बाद से ही शिवालय पर जलाभिषेक किया जाता है। इगलास विधानसभा में भी तमाम कांवरिये हैं जो अलग अलग शिवालयों पर जाएंगे। आज ये कुछ कांवरिये जिनमें कुछ छात्राएं भी थी, जिनके द्वारा जलाभिषेक किया जाएगा। पूरे तरीके से कहा जा सकता है जिस तरीके से का जोश और जुनून दिखाई दे रहा है, कहीं ना कहीं तमाम जो परेशानी है उनके बीच इन्हें जूझना पड़ा, लेकिन फिर भी ये लोग शिव की भक्ति में चूर नजर आ रहे हैं और कल जलाभिषेक करेंगे। अब देखना ही होगा कांवरियों का जुनून जो है अगले सोमवार को किस अंदाज में नजर आएगा।